नमस्ते, स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगा पी क्यों इंपॉर्टेंट है, पी के माध्यम से एटलीस्ट आप एक analysis कर पाएंगे, क्योंकि जब भी आप किसी स्टॉक का या किसी शेयर का Fundamental Analysis करते हैं तो यहाँ पे पी बहुत एक वाइटल रोल प्ले करता है। इस वीडियो में पूरा मैं आपको डिटेल्स कवर करूंगा कि पी का क्या सिग्निफिकेंस है, कैसे आपको ये हेल्प कर पाएगा और क्या-क्या चीज़ें आपको ध्यान में रखना पड़ेगा जब भी आप कोई स्टॉक परचेज करना चाहते हैं, उसका प्लान कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं। And it's not the only way of figuring out stock whether the stock is good और not, but at least आपको एक फेयर आइडिया मिल जाएगा कि आपको फेयर वैल्यू पे मिल रहा है या फेयर वैल्यू पे नहीं मिल रहा है, आप क्या एक स्टॉक uh, में परचेज कर रहे हो जो ओवर वैल्यूड है नहीं है। So it's a very good way of understanding और एटलीस्ट इंडिकेशन आपको मिल जाता है। तो सबसे पहले समझने की कोशिश करेंगे कि पीई क्या होता है। तो आप सब, सब आपको डेफिनेटली पता होगा, it's basically price to earning ratio. Price to earning ratio का मतलब होता है कि आपका जो स्टॉक का प्राइस है और कंपनी का जो अर्निंग है उसका ratio, basically price divided by EPS, वो हो जाता है आपका। And it reflects the price of the stock versus the earning per stock. So it's a very vital thing. So, so उसके बाद आपका किस तरीके से आपका अलग-अलग तरीके का आपका पी होता है, तो सबसे पहले ये समझना पड़ेगा कि how a stock is basically P जो है किसी भी स्टॉक का कैसे एनालाइज किया जाता है। सो, जैसे आप देख पा रहे हैं price per share divided by EPS. So what is EPS? Earning per share क्या होता है, यानी अर्निंग पर शेयर, एक शेयर आपने किसी कंपनी का परचेज किया, उस शेयर, वो शेयर कितना पैसा कमा रहा है, right, earning per share. So it is, it is basically simple formula मैं आपको बता रहा हूँ कि एक कंपनी का जो अर्निंग होता है divided by the number of shares उस कंपनी का जो है, उसके बाद ये डिवाइड करेंगे तो आपके पास ईपीएस आ जाता है। तो ईपीएस एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर हो जाता है, एक बहुत ही फंडामेंटल एक मेट्रिक हो जाता है जिसको आप यूज कर सकते हैं to figure out whether the company is making more money on each share. जिस कंपनी का जितना ज़्यादा ईपीएस होगा उसका मतलब ये होता है कि उसका अर्निंग उतना ज़्यादा हो रहा है, which is a very positive signal for you. बहुत सारे कंपनी का ईपीएस नेगेटिव होता है, जो लॉस मेकिंग कंपनी है और जो हाईली प्रॉफिटेबल कंपनी है उसका ईपीएस जो है बहुत ज़्यादा होता है। आपका टारगेट होना पड़ेगा, what you are looking for, you are looking for a leader, you are looking for a company which is making more money, which is winning in the market, which has more capital, market share उसका ज़्यादा है, कस्टमर उसके ऊपर ज़्यादा ट्रस्ट करते हैं। तो उसके बाद चलिए देख लेते हैं कि कितने तरीके के PE Ratio होते हैं। उसके पहले मैं चला जाता हूं कि यहाँ पे टाइप्स ऑफ पीई, आप यहाँ पे टिपिकली दो टाइप का पीई होता है, एक होता है ट्रेलिंग पीई, एक हो जाता है फॉरवर्ड पीई। यहाँ पे ऐसे देख पा रहे हैं ट्रेलिंग पीई का मतलब होता है कि लास्ट ट्वेल्व मंथ्स का आपका PE Ratio क्या था, ठीक है, तो वो पास्ट परफॉर्मेंस के ऊपर बेस करके चलता है। और फॉरवर्ड पीई मतलब आपने पास्ट के ऊपर बेस करके आप एक फॉरवर्ड फोरकास्टिंग करते हैं, क्योंकि यहाँ पे जब भी आप stock market में स्टॉक इन्वेस्ट करते हैं या फॉर एग्जांपल शेयर खरीदते हैं, आप शेयर क्यों परचेज करते हैं, क्योंकि आप एक्सपेक्ट करते हैं कि वो कंपनी ग्रो करेगा, उसका जो शेयर का वैल्यू है वो आगे बढ़ेगा, वो जो कंपनी है ज़्यादा प्रॉफिट मुनाफा कमाएगा, तो उसके बेसिस पे आप उस कंपनी में इन्वेस्ट करते हो और आप एक्सपेक्ट करते हो कि भाई वो कंपनी मुझे पैसा कमा के देगा।
So that is where forward P comes into place, यानी ट्रेलिंग पीई के ऊपर बेस करके हम ये फोकस करते हैं कि भैया ये जो कंपनी है ये क्या मुझे अच्छा रिटर्न देने वाला है कि नहीं देने वाला है। तो यहाँ पे अगर हम देखते हैं ट्रेलिंग पी, जैसे आप देख पा रहे हैं, P forward P is use to uses is use to project future earnings to calculate PE ratio. Trailing PE is basically आपका ऑलरेडी जो रिसेंट पास्ट अर्निंग्स है उसके ऊपर बेस किया हुआ है, ठीक है। So this is where it is very important to understand what is the difference between trailing PE and forward PE. अगर आप बुलिश हैं, फॉर एग्जांपल अगर आप uh, मतलब थोड़ा सा पेसिमिस्टिक होते हैं, क्योंकि मैं जब भी किसी शेयर को एनालाइज करता हूँ, किसी कंपनी को एनालाइज करता हूँ, मैं थोड़ा सा वहाँ पे पेसिमिस्टिक व्यू से मैं चलता हूँ, क्योंकि मैं इस कंपनी में क्यों इन्वेस्ट करूंगा, क्यों मैं अपना हार्ड एंड मनी इस कंपनी में लगाऊंगा अगर मेरा पैसा डूब गया तो, because I do not want to invest in a company which is going to you know बर्बाद होने के कगार पे है। मैं क्यों डालूंगा अपना पैसा, आप क्यों अपना पैसा डालेंगे? That is the reason why you have to step forward, क्योंकि आप यहाँ पे पॉजिटिव चीज़ों को ध्यान में रख के चल रहे हैं कि हाँ भाई ये कंपनी कमाएगा तो मैं भी कमाऊंगा, but you have to be pessimistic कि भाई ये कंपनी अगर डूब गया तो मेरा तो पैसा डूब जाएगा। So this is where trailing PE is more important, at, at least for me, trailing PE is more important than forward PE, क्योंकि forward PE आप forecast कर रहे हैं वो हुआ नहीं है, trailing PE already हो चुका है, वो earnings के ऊपर depend करता है, मतलब वो already उसका past performance है, तो past performance देख के ही मैं उस पर ज़्यादा फोकस करूँगा, उस पर ज़्यादा इन्वेस्ट करने की कोशिश करूँगा। तो यहाँ पे आपको किस तरीके का पीई पे फोकस करना है, जैसे मैं तो फोकस करता हूँ ट्रेलिंग पीई के ऊपर, आप किसी दोनों में भी फोकस कर सकते हैं, बट फॉरवर्ड पीई एक आपको फोरकास्ट देता है, वो हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, राइट। सो अभी चलिए जा, अभी हम चले जाते हैं कि अलग अलग पी रेशियो क्या होता है। So P ratio basically ratio होता है, सो उसका कोई आ, आपका यूनिट नहीं होता है कि 10 किलोग्राम 20 किलोग्राम, बिकॉज यूनिट इसका कोई, it's basically a ratio, so इसका इसलिए इसका कोई यूनिट नहीं होता है। सो, मैं थोड़ा सा फास्ट रीड कर रहा हूँ, सो अगर आपको थोड़ा सा लग रहा है कि मैं अटक क्यों रहा हूँ, so I am reading very fast, that's reason why. So यहाँ पे uh, सबसे पहला चीज़ हो जाता है कि आपका रेशियो हो जाता है zero to ten, ten to twenty, twenty to thirty, thirty plus होता है, और फिर नेगेटिव पी होता है। सो नेगेटिव पी जैसे आप समझ पा रहे हैं कि नेगेटिव मतलब प्राइस टू अर्निंग, यानी आपका प्राइस अगर नेगेटिव है, वैसे प्राइस तो नेगेटिव नहीं होता, आप पैसा डालते हो उसके ऊपर, पर उसका अर्निंग नेगेटिव है तो वो नेगेटिव हो जाता है। आप क्या समझ रहे हैं, प्राइस जब आप कोई भी शेयर परचेज करते हैं वो क्या नेगेटिव में, मतलब कंपनी आपको पैसा देता है? नहीं, पर उसका अर्निंग नेगेटिव हो सकता है, और अर्निंग अगर नेगेटिव होता है तो वो नेगेटिव पीई होता है। तो अगर हम स्क्रीनर में चले जाते हैं तो मैं अगर आपको दिखाता हूँ यहाँ पे स्क्रीनर पे अगर मैं चला जाता हूँ तो अगर फॉर एग्जांपल स्क्रीनर पे चले गए, क्रिएट PE Ratio अगर हम चेक करते हैं वो लेस देन, तो यहाँ पे अगर आपको देखना है कि नेगेटिव पी होता है तो नेगेटिव पी ढूंढने से आपको मिलेगा नहीं, so that is a very sad thing to do. But यहाँ पे जब भी आप किसी कंपनी में जाते हैं जो ऑलरेडी लॉस मेकिंग कंपनी है, तो यहाँ पे ऐसा देख पा रहे हैं कि जोमेटो जो है वो it's a loss making company, तो इसलिए आपका स्टॉक पी देखो कुछ नहीं है, खाली है। इसका मतलब है कि भाई इसका स्टॉक पी जो है नेगेटिव है। सो, अगर हम इसके ईपीएस में चले जाते हैं या PE Ratio में चले जाते हैं तो आप देखो इसका ईपीएस जो है वो नेगेटिव में, यानी earning per share is negative, negative fifteen thousand negative three thousand, so its earning per share is negative, मतलब ये पैसा लूज कर रहा है, which is a very obviously concerning thing. फिर भी लोग पैसा इस पर लगा रहे हैं, which is obviously very strange, क्योंकि हम एक स्ट्रेंज दुनिया में रहते हैं, so anything can happen, right. So अभी ये हो गया नेगेटिव पी, आपको समझ में आ गया। उसके बाद आ जाता है आपका जीरो टू टेन, यानी it's basically it's not, people are not very you know interested कि लोगों को लग रहा है कि इसका जो earning it's very good, obviously लग रहा होगा कि आपको ये अंडर वैल्यूड है, पर यहाँ पे ऐसा अंडर वैल्यूड कुछ नहीं है। यहाँ पे आपको, यहाँ पे जो प्राइस एंड अर्निंग का रेशियो है that is less than ten. It's it can be that the company is over valued, या इसका जो अर्निंग है वो नीचे जा रहा है, आप समझ रहे हैं, उसका जो अर्निंग है वो नीचे जा रहा है, तो लोग इसको छोड़ रहे हैं, people are not really interested in this stock. And यहाँ पे मैनेजमेंट का इशू हो जाता है, बहुत सारे इश्यूज हो सकते हैं, तो यहाँ पे होता है ना कि अंदर का कुछ प्रॉब्लम चल रहा है, सो यहाँ पे ये कंसर्न आपका हो जाता है, ये आपको चेक करना पड़ेगा। नेक्स्ट हो जाता है ten to twenty. Ten to twenty is basically this is consider to be a fair value कि हाँ भाई चलो ठीक है, इसको आप थोड़ा सा फर्दर analysis कर पाएंगे। तो आपका टारगेट ये होना पड़ेगा कि किस तरीके से अगर आपको फोकस करना है, सो आपको देखना चाहिए कि टेन टू ट्वेंटी और ट्वेंटी वन टू थर्टी जिस रेंज में आता है, इसमें आपको फिगर आउट करना पड़ेगा कि ठीक है ये अच्छा है नहीं है, मतलब it's good bad doesn't really matter. So यहाँ पे ये दो रेशियो जो है, इस रेशियो के अंदर आपको खेलना चाहिए। ये जो रेशियो है इसको अवॉइड कीजिए। थर्टी के ऊपर जो अगर होता है, ऐसा नहीं कहूँगा कि इसको अवॉइड करना है, पर यहाँ पे मैं इसके बारे में और भी बताऊंगा कि बहुत सारे इंडस्ट्री होती है जिसका पीई ऑलरेडी थर्टी के ऊपर होता है, सो वो मैटर नहीं करता है। नेगेटिव पीई को आपको अवॉइड करना है और जो लेस देन जीरो टू टेन जो है उसको अवॉइड करना है। तो आप इस रेंज में ज़्यादा आपको प्रेफर करना पड़ेगा टेन टू थर्टी के रेंज में, और थर्टी प्लस अगर होता है तो उसको भी आप कंसिडर कर सकते हैं। तो इसका थर्टी प्लस मतलब क्या होता है कि इट्स ओवर वैल्यूड कंपनी। यहाँ पे uh, लोगों को लग रहा है कि भाई ये कंपनी बहुत आगे बढ़ेगा, इसलिए वो पैसा डाले जा रहे डाले जा रहे उसको पुश कर रहे पुश कर रहे। एंड यहाँ पे स्टॉक का price is much higher compare to its earning, यानी अर्निंग बहुत कम है पर स्टॉक का या शेयर का प्राइस बहुत ज़्यादा है। That is the reason why the E the P ratio is much much higher. So अगर हम यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स लेते हैं, यहाँ पे अगर आप PE Ratio अगर यहाँ पे देखते हैं कि ये तो लॉस मेकिंग कंपनी है, फिर बैक में अगर हम चले जाते हैं कि ये कंपनी जो है इसका स्टॉक पी आप देखो 670, आप समझ रहे हैं, जो इसका प्राइस ऑफ द शेयर है और अर्निंग जो है उसमें आपका रेशियो है 670, it's very very high. उसी तरीके से इंडिगो पेंट्स जिसका धोनी ऐड करता है वहाँ पे भी आपका है कि the stock P is extremely high 102। So Adani Wilmar अगर हम फिर से स्क्रीन में चले जाते हैं, अगर हम यहाँ पे चेक करते हैं P ratio, price to earning ratio अगर हम देखते हैं for example more than you know two, तो यहाँ पे जैसे देख पा रहे हैं कि बहुत उल्टा सीधा आपका मैनिपुलेशन होता है। सो आपका टारगेट ये होना चाहिए कि जैसे मैंने यहाँ पे एक शीट ओपन अप किया है, तो मैंने क्या किया है, so I am trying to find out कि यहाँ पे किसका PE Ratio जो है टेन से ज़्यादा है, फोर्टी से कम है, और उसका मार्केट कैपिटलाइजेशन जो है थर्टी में अगर कर देता हूँ, it's more than twelve thousand, यानी it's a large cap company. So there are eighty two companies which are which fall under this, which is you can consider this. आप ऐसे ऐसे कंपनी का नाम देखोगे जो आप ऑलरेडी यूज़ कर रहे हो, उसका प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हो, उसका सर्विस यूज़ कर रहे हो।
So that is a very positive thing all together. तो अगर हम देखते हैं हिंदुस्तान जिंक है, फिर आईटीसी है, आईटीसी का अगर हम चले जाते हैं, आईटीसी में अगर देखते हैं तो इंडस्ट्री पी आप देख पाओगे, इंडस्ट्री पी से थोड़ा जो है इसका पी ज़्यादा है, इसका मतलब है कि लोग इसमें ज़्यादा बुलिश हैं। एंड ऑब्वियसली टीसीएस जो है अभी अच्छा रिटर्न दे रहा है, it is showing a very positive growth. अब यहाँ पे कंपनी का मार्केट कैप देखो, तीन लाख करोड़, तीन लाख बीस हज़ार करोड़ का जो है इसका मार्केट कैप है। मोस्टली द पैसा आता है, 45% of its revenue comes from cigarettes, which is a very positive. उसको बढ़ाना चाहिए। I think the company should focus more. FMCG is fine, but this can not be a very you know full fledged FMCG, it can not become HUL. I think it should focus more on alcohol and cigarettes, क्योंकि वहाँ पे ज़्यादा अर्निंग होता है, ठीक है। एंड उसके बाद आप जाके देख सकते हैं it's a very profitable company और ये अच्छा आपका जो है रिटर्न भी देता है। एफआईआई ने पूरा होल्ड कर रखा है क्योंकि इसका कोई प्रमोटर नहीं है, this company does not have any promoter. FII ने देखिए आप कितना परसेंट होल्डेज होल्डिंग करके रखा हुआ है, डीआईआई कितना परसेंट होल्डिंग करके रखा हुआ है। So this is a company, FII और डीआईआई का फेथ इसके ऊपर ज़्यादा है। So you can consider these stocks. So this is how you can figure out कि कौन सा स्टॉक सही है। पी एक जस्ट एक पैरामीटर होता है, एक मेट्रिक होता है जिसको आप एनालाइज कर सकते हैं, जिसको आप एज अ स्टार्टिंग पॉइंट लेकर शुरू कर सकते हैं। जैसे मैंने कहा कि स्क्रीनर पे जाके आप डेफिनेटली इसको एनालाइज कर पाएंगे। These are the some things which you can definitely look forward to. फिर uh, आपका प्रॉफिट ग्रोथ हो जाता है, सेल्स ग्रोथ हो जाता है, प्रॉफिट मार्जिन हो जाता है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप कंसिडर कर सकते हैं। But price P ratio, price to earning ratio is one of the vital ratios that you should definitely consider. So I hope this video was useful. अगर आपको पसंद आया लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching this video.